ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है family. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा मेडिसिन एंड सोशल साइंस वाले चैप्टर का अगला topic, that is family. Medicine and social science वाले चैप्टर में इसके पहले भी हम बहुत सारे टॉपिक कर चुके हैं, that is community health, social and behavioural science, society, culture, custom, social pathology, social service, social problem, psychology, behaviour, habits, personality, attitude, learning, intelligence and social organisation. ये सारे टॉपिक्स हम कर चुके हैं। आप चाहो तो प्लेलिस्ट में जाके मेडिसिन एंड सोशल साइंस वाली प्लेलिस्ट खोलोगे तो ये सारे वीडियोस उनके नोट्स के साथ आपको मिल जाएंगे। ठीक, तो शुरू करते हैं हमारा मेडिसिन एंड सोशल साइंस वाले चैप्टर का अगला टॉपिक, that is family. अब family में क्या-क्या सवाल पूछे जाते हैं ये आपको पता होना चाहिए। डिफाइन family के नाम से आता है, familycycle, इस पे अलग से आपको शॉर्ट नोट आता है तो याद रखना। टाइप्स ऑफ द family भी आपसे पूछे जाते हैं, functions of the family पे भी आपको वेरी शॉर्ट नोट आ जाता है, और role of family in health and diseases पे भी आपको अलग से वेरी शॉर्ट नोट आ जाता है। और पूरा का पूरा एक लॉन्ग क्वेश्चन भी आपको आ जाता है कि define family, its types, functions and role of family in health and diseases. ठीक, तो ये सारी चीजें हम देखेंगे। तो शुरू करते हैं हमारा अगला टॉपिक, that is family. तो भाई सबसे पहली चीज कि family का मतलब क्या होता है। family का मतलब होता है कि ग्रुप ऑफ पीपल जो कि बायोलॉजिकली रिलेटेड हैं एक दूसरे से, एक ही साथ रह रहे हैं और एक ही किचन से खाना खा रहे हैं। मतलब बायोलॉजिकली रिलेटेड मतलब कि माताजी, पिताजी और माताजी की शादी हुई, फिर उनके बच्चे हुए, तो ये जो दो बच्चे हैं ये सब, सब लोग ब्लड रिलेटेड हैं। ठीक है, तो बायोलॉजिकली रिलेटेड है। ठीक है, एक ही जीन पूल शेयर करते हैं। उसके बाद एक ही घर में रहते हैं और एक ही किचन से खाना खाते हैं। ये याद रखना, ये तीन पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला, एक बायोलॉजिकली रिलेटेड है, दूसरा एक साथ रहते हैं, तीसरा एक ही किचन से खाना खाते हैं। डेफिनेशन के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब एक एमसीक्यू आता है कि भैया जो family है ना, सोसाइटी अगर देखे जाए तो most powerful social cohesion, social cohesion का मतलब होता है कि सामाजिक सामंजस्य। तो सामाजिक सामंजस्य का सबसे अच्छा एग्जाम्पल या मोस्ट पावरफुल एग्जाम्पल कौन सा है, तो वो है परिवार या family. ठीक, उसके अलावा जो family होती है वो एक ब्रिज की तरह काम करती है दो जनरेशन्स के बीच में। जैसे कि ये थे हमारे दादा दादी, फिर आए हमारे पापा मम्मी और फिर आए हम। तो जो पापा मम्मी की जनरेशन है उन्होंने एक ब्रिज की तरह काम किया। हमको नहीं पता हमारे दादा दादी और उनकी जनरेशन में क्या होता था, वो कैसे थे, उनके बारे में सारी जानकारी हमको कैसे मिली। ये जो ब्रिज था एक जनरेशन का, that was family, जो पापा मम्मी थे उनके थ्रू आया। तो ये एक ब्रिज होता है जनरेशन्स के बीच में। उसके अलावा जो सिविलाइजेशन का ट्रांसफर होता है, जैसे दादा दादी लोग थे, इनके टाइम पे टेलीफोन्स नहीं होते थे, लेटर्स चलते थे, लेटर्स यहाँ से वहाँ आते थे। उसके बाद पापा मम्मी आए, उनके टाइम पे टेलीफोन्स आ गए, फिर हम लोग आए, हमारे टाइम पे मोबाइल फोन्स आ गए। तो ट्रांसफर ऑफ सिविलाइजेशन हुआ एक सिविलाइजेशन से दूसरे, दूसरे से तीसरे, इसका भी एग्जाम्पल family है। तो ट्रांसफर ऑफ सिविलाइजेशन या ब्रिज बिटवीन जनरेशंस कौन होता है? family, ये याद रखना। उसके अलावा जो family या परिवार होता है ना, वो एक प्राइमरी यूनिट होता है सारी सोसाइटी में। ये मान लो एक सोसाइटी को इमेजिन करो या टाउनशिप को इमेजिन करो, यहाँ पे बहुत सारे घर हैं, बहुत सारे घरों में फैमिलीज रहती हैं, ठीक है, और ये सारी फैमिलीज मिल के बनाती हैं एक सोसाइटी। तो एक पूरी की पूरी सोसाइटी में जो मोस्ट बेसिक या प्राइमरी यूनिट कौन हुई? family. तो यही फैमिलीज मिलके एक सोसाइटी बनाती हैं। तो ये भी एक क्वेश्चन आपको आ सकता है कि भाई सोसाइटी की मोस्ट बेसिक या प्राइमरी यूनिट कौन होती है, तो वो family होती है, ठीक। उसके अलावा अगर हम यूनिट की बात कर रहे हैं तो जो परिवार या family होती है ना, मुख्यतः तीन यूनिट के जैसे काम करती है, बायोलॉजिकल यूनिट, सोशल यूनिट और कल्चरल यूनिट। बायोलॉजिकल का मतलब क्या होता है? जो हमने कहा था भैया बायोलॉजिकली रिलेटेड है, यानी कि उनमें एक ही जीन पूल है कि भैया माता पिता से बच्चे में आया, बच्चे से उनके बच्चों में जाएगा, एक ही जीन पूल या family ट्री रहता है। सोशल यूनिट, सोशल यूनिट का मतलब होता है, हमने कहा था ना कि भैया वो एक ही घर में रहते हैं तो फिर वो एक ही फिजिकल और सोशल एनवायरनमेंट को शेयर करते हैं, इसीलिए वो एक ही सोशल यूनिट की तरह होते हैं। और कल्चरल यूनिट भी होती है। कल्चरल यूनिट यानी कि जो परिवार या family होती है ना, वो एक ही संस्कृति और बिलीफ या कल्चर या कस्टम्स को शेयर करते हैं आपस में, तो दैट इज कल्चरल यूनिट। तो एक संस्कृति, एक घर, सोशल और फिजिकल एनवायरनमेंट, एक ही gene pool, that is biological unit, social unit and cultural unit. याद रहेगा? तो इतनी चीजें तो एटलीस्ट family में पता होनी चाहिए कि family क्या है, family के बारे में कि सोशल कोहेशन का सबसे अच्छा example, transfer point of civilization, bridge between generation, primary unit of society, तीन तरह की यूनिट, बायोलॉजिकल, सोशल और कल्चरल। उसके अलावा जो प्राइमरी सोशल रिलेशनशिप जिसको हम कहते हैं ना, या जो सामाजिक रिश्ता, मोस्ट प्राइमरी सामाजिक रिश्ता जो है वो किसका है? वो है पति और पत्नी का या हस्बैंड और वाइफ का। इस पे एक एमसीक्यू आ चुका है, तो आपको पता होना चाहिए कि प्राइमरी सोशल रिलेशनशिप का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है हस्बैंड एंड वाइफ। समझ गए? तो ये तो हो गई थोड़ी सी family की बात कि भैया family क्या होती है।
उसके बाद अगला टॉपिक जो family में आता है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस पे अलग से आपको शॉर्ट नोट दे दिया जाता है कई बार। स्टार क्वेश्चन है, इस पे आपको कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन फंसेगा कि भैया familycycle को इन्यूमरेट करो या familycycle की फेजेस या स्टेजेस बताओ और उसको समझाओ। तो familycycle जो होती है ना, familycycle का मतलब क्या होता है? familycycle का मतलब होता है family का बनना और उसका उजड़ना। ये पूरी की पूरी familycycle, जैसे अपनी लाइफ साइकिल होती है ना, अपन पैदा होते हैं और उसके बाद मर जाते हैं, ऐसे ही family भी होती है। family बनती है और family खत्म हो जाती है। इस पूरे बीच की साइकिल को कहते हैं familycycle. तो मुख्यतः familycycle में छह फेजेस होती हैं। फॉर्मेशन, फॉर्मेशन का मतलब होता है family का बनना। एक्सटेंशन, एक्सटेंशन का मतलब होता है family का बढ़ना। कंप्लीट एक्सटेंशन जब पूरी तरह से बढ़ चुकी होती है। कॉन्ट्रैक्शन मतलब अब family कम होने लगी है। कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन यानी जितनी कम होनी थी पूरी तरह से कम हो चुकी है। डिसोल्यूशन यानी पूरी तरह से खत्म हो चुकी है। That is familycycle. इसको अच्छे से समझते हैं। फॉर्मेशन का मतलब क्या होता है? फॉर्मेशन का मतलब होता है कि दो लोगों की शादी हुई, भाई ये हुआ पति, ये हुई पत्नी, दोनों की शादी हो गई, ठीक, मैरिज फॉर्मेशन हुआ। तो कहाँ से कहाँ तक याद रखना, familycycle में दो चीज याद रखनी, कहाँ से कहाँ तक, बिगनिंग कहाँ से होती है उस फेज की और वो फेज खत्म कहाँ होती है। तो शादी होने से लेके पहला बच्चा होने तक, तो ये अपना पहला बच्चा हो गया है। शादी होने से लेके पहला बच्चा होने तक को कहते हैं फॉर्मेशन फेज, ठीक है। अब याद रखना इस साइकिल में जो पिछले वाले की आखिरी होगी ना, वो पहले वाले की पहले, अगले वाले की पहली होगी। तो इसकी शुरुआत कहाँ से होगी? एक्सटेंशन फेज की शुरुआत कहाँ से होगी? जहाँ से फॉर्मेशन खत्म हुआ था, यानी कि एक्सटेंशन कहाँ से शुरू होगा कि भैया पहला बच्चा जब आपका पैदा हुआ है वहाँ से लेके family में आखिरी बच्चा जो पैदा हुआ। आजकल ज्यादातर हम करते हैं कि भैया दो ही बच्चे पैदा होते हैं तो चलो यहाँ पे दो ही रख लेते हैं। तो पहला बच्चा पैदा होने से लेके दूसरा बच्चा पैदा होने तक ये होती है आपकी एक्सटेंशन फेज। एक्सटेंशन मतलब क्या? family बढ़ रही है। तो एक्सटेंशन फेज कहाँ पे आएगी कि भैया पहला बच्चा पैदा हुआ से लेके आखिरी बच्चा पैदा हुआ, ठीक। कंप्लीट एक्सटेंशन क्या होता है? कंप्लीट एक्सटेंशन फिर वही होगा, पिछले वाले की आखिरी स्टेज ले लो। तो दूसरा बच्चा पैदा होने से लेके जो पहला बच्चा है वो घर से बाहर गया, मतलब कि अगर जो सब बड़ा बेटा था या बड़ी बेटी थी वो पढ़ाई के सिलसिले में या नौकरी के सिलसिले में घर छोड़ के चला गया है, अब वो घर पे नहीं रहेगा, घर से बाहर रहेगा। तो कंप्लीट एक्सटेंशन कब हो गया? कंप्लीट एक्सटेंशन हुआ कि भैया आखिरी बच्चा जो पैदा होना था वो हो गया से लेके जो पहला बच्चा पैदा हुआ था वो पढ़ाई या नौकरी के सिलसिले में घर से चला गया। दैट इज कंप्लीट एक्सटेंशन हो गया। अब इससे ज्यादा तो बढ़ेगी नहीं, अब तो कम ही होगी family. तो कॉन्ट्रैक्शन शुरू होगा। तो कॉन्ट्रैक्शन कहाँ से शुरू होगा भाई? कॉन्ट्रैक्शन मतलब जा रहा है कोई, कम होंगे ना family वाले कम होंगे तो कोई जा रहा है तो कहाँ से शुरू होगा? पहला बच्चा घर से गया से लेके आखिरी बच्चा घर से गया। कॉन्ट्रैक्शन कहाँ से कहाँ तक होगा? पहला बच्चा घर से गया पढ़ाई या नौकरी के सिलसिले में से लेके आखिरी बच्चा जब घर से चला जाएगा पढ़ाई या नौकरी के सिलसिले में, उसको कहेंगे कॉन्ट्रैक्शन। अब कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन क्या होगा? कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन पूरी तरह से कब खत्म हो, सिकुड़ जाएगी पूरी family? दूसरा बच्चा घर से गया, मतलब यही वाली से लेके जो पहला, जो दो लोगों की शादी हुई थी ना, तो उनमें से एक की मृत्यु हो गई। समझ गए? तो कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन मतलब कंप्लीट का एक्सटेंशन का मतलब क्या था? जितना बढ़ सकती थी उतना बढ़ गई। कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन का मतलब जितना कम हो सकती थी उतना कम हो गई। तो भैया बननी कहाँ से शुरू हुई थी? एक बंदा था, उसकी बंदी से शादी हुई थी। पूरी तरह से कॉन्ट्रैक्ट कब हो गई? जब कोई एक दोनों में से मर गया। पहले तो दोनों बच्चे जा चुके हैं और किसी एक की मृत्यु हो चुकी है। डिसोल्यूशन का मतलब family पूरी तरह से खत्म हो जाएगी। तो कहाँ से शुरू होगी ये स्टेज कि भाई दो में से एक की मृत्यु हो चुकी थी से लेके दूसरे की भी मृत्यु हो गई, दैट इज डिसोल्यूशन। समझ में आया? तो ये है आपका पूरी की पूरी familycycle कि भाई शादी हुई से लेके पहला बच्चा, उसके बाद पहला बच्चा से लेके आखिरी बच्चा पैदा होना, फिर उसके ये हो गई फॉर्मेशन। क्या हो गई फॉर्मेशन? हो गई शादी होने से लेके पहला बच्चा, उसके बाद एक्सटेंशन क्या है, अब बढ़ना शुरू होगा, तो पहला बच्चा से लेके आखिरी बच्चा पैदा होना, that is extension. Complete extension क्या? कंप्लीट एक्सटेंशन है आखिरी बच्चा पैदा होने से लेके पहला बच्चा घर से जाना। उसके बाद कॉन्ट्रैक्शन क्या है, पहला बच्चा घर छोड़ के गया से लेके आखिरी बच्चा घर छोड़ के गया। उसके बाद कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन क्या है, आखिरी बच्चा घर छोड़ के गया से लेके पति और पत्नी में से किसी एक की मृत्यु हो गई। उसके बाद ये हो गया कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन। डिसोल्यूशन मतलब कहाँ से शुरू होगा कि भैया पति और पत्नी में से पहले की मृत्यु हो गई से लेके दूसरा जो बचा हुआ था उसकी भी मृत्यु हो गई, दैट इज डिसोल्यूशन। समझ गए? तो बस इतना ही रहता है याद करने के लिए। सबसे अच्छा मैं कैसे याद करता हूँ, मैं याद करता हूँ फॉर्मेशन। पहले तो ये छह याद कर ली कि भैया फॉर्मेशन है, उसके बाद इन दोनों को साथ में कर लिया एक्सटेंशन और कंप्लीट एक्सटेंशन, उसके बाद इन दोनों को याद कर लिया कॉन्ट्रैक्शन और कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन और डिसोल्यूशन। तो एफ ई सी डी, ठीक है। तो A B C D E F होता है ना, तो वैसे ही एफ ई सी डी हो जाएगा, इसको याद रखना एफ ई सी डी। तो मैं तो ऐसे याद करता था भैया फीफा ऑफ ई ए स्पोर्ट्स की सी डी, तो फीफा E sports C D, मैं तो ऐसे याद करता था। तो F is for formation, E is for extension और उसी के साथ में कंप्लीट एक्सटेंशन आ जाएगा, सी इज फॉर कॉन्ट्रैक्शन, उसी के साथ में कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन आ जाएगा, डी इज फॉर डिसोल्यूशन। ठीक है, तो फीफा, ई स्पोर्ट्स, सी डी, ऐसे याद कर सकते हो। मैं तो ऐसे याद करता था। उसके अलावा अगर आपको फेजेस याद करनी है तो मैं ना सिर्फ ये वाली चीजें याद करता था, ये जो एल है, बाकी अपने आप याद हो जाती थी। कैसे? फॉर्मेशन क्या होगा? शादी से लेके पहला बच्चा। एक्सटेंशन क्या होगा? पहला बच्चा से लेके आखिरी बच्चा पैदा होना। कंप्लीट एक्सटेंशन क्या होगा? आखिरी बच्चा पैदा होने से लेके पहले बच्चे का जन्म। कॉन्ट्रैक्ट, पहला बच्चा जा रहा है घर से। कॉन्ट्रैक्शन क्या होगा? पहला बच्चा घर से जा रहा है से लेके आखिरी बच्चा घर से जा रहा है। और कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन क्या होगा? आखिरी बच्चा घर से जा रहा है से लेके पहले स्पाउस की डेथ हो गई। और डिसोल्यूशन क्या होगा? पहले स्पाउस की डेथ हो गई से लेके डेथ ऑफ अ सर्वाइवर। तो बस ये, ये यहाँ से लेके यहाँ तक याद कर लो, इसी में आपको पूरा याद आ जाता है। ठीक, तो ये हो गई आपकी familycycle. इन छह के नाम याद रख लेना और कहाँ से शुरू होती है कहाँ खत्म होती है वो याद रख लेना। ठीक है, तो that is familycycle, FIFA, E sports की सीडी, याद रहेगा। तो ये हो गई आपकी familycycle. अब आता है अगली चीज कि भैया कितने तरह की फैमिलीज होती हैं। ये आपका बहुत बेसिक क्वेश्चन है वाइवा का कि भैया कितने तरह की फैमिलीज होती हैं। तो मुख्यतः जो आप बोलोगे ना, मुख्यतः दो तरह की family होती है, nuclearfamily और jointfamily. याद रखना कि जो ये threegenerationfamily है ना, it is an extension of jointfamily. ठीक है, तो मुख्यतः अगर आपसे कोई पूछे तो बोलना दो तरह की family होती है, nuclearfamily और jointfamily, और threegenerationfamily जो है it is an extension of jointfamily. अभी तो इतना समझ लो। ठीक, अब nuclearfamily जो होती है उसको एलिमेंट्री family या यूनिटरी family भी कहते हैं। अब nuclearfamily क्या होती है? एक मैरिड कपल यानी कि हस्बैंड और वाइफ और उनके डिपेंडेंट बच्चे, मतलब हस्बैंड और वाइफ और फिर इनके दो बच्चे करा देते हैं, दोनों लड़के करा देते हैं अभी, तो ये दो बच्चे, ये हो गई आपकी nuclearfamily. डिपेंडेंट बच्चे याद रखना, डिपेंडेंट चौदह साल से कम उम्र के बच्चों को डिपेंडेंट बच्चे कहते हैं। तो हस्बैंड और वाइफ और उनके डिपेंडेंट बच्चे, इसको कहते हैं nuclearfamily. खत्म बात, समझ गए? nuclearfamily क्या होती है? हस्बैंड, वाइफ और उनके डिपेंडेंट बच्चे, that is nuclear family. Okay, अब jointfamily क्या होती है? jointfamily को एक्सटेंडेड family भी कहते हैं। इसका, इसको अगर डिफाइन करने को बोलें तो कैसे करोगे कि एक से ज्यादा मैरिड कपल अपने बच्चों के साथ जब एक ही घर में रहते हैं, एक ही किचन से खाना खाते हैं और एक ही family पर्स से उनका पूरा का पूरा खर्चा करते हैं, उसको कहते हैं jointfamily. इस jointfamily में जितने भी मेल लोग होते हैं वो सभी ब्लड रिलेटिव्स होते हैं, जबकि फीमेल्स वाइफ भी हो सकती हैं, डॉटर भी हो सकती हैं, सिस्टर भी हो सकती हैं। उसके अलावा एक ही प्रॉपर्टी को हेल्ड करते हैं, मतलब सबकी एक ही प्रॉपर्टी होती है, और इसमें जो सीनियर मोस्ट मेल मेंबर होता है ना, वो ज्यादातर घर के डिसीजन लेता है। समझ गए? तो हमने यहाँ क्या बनाया था, ये हमारी थी nuclearfamily कि ये हो गए अंकल, ये हो गई हमारी आंटी, और इनके हमने दो लड़के करा दिए थे, तो दो लड़के करा दिए। ये हमारी nuclearfamily थी, याद है? अब हमने इन्हीं दोनों लड़कों की शादी करा दी, तो ये दो बंदियां आ गई, इसकी भी शादी करा दो, इसकी भी बंदी आ गई। तो अब क्या है, और ये एक कॉमन घर के अंदर रह रहे हैं, ठीक है, और एक कॉमन किचन से खाना खा रहे हैं, ठीक है, और एक कॉमन पर्स से पूरा घर का खर्चा चल रहा है, ठीक है। तो अब ये कौन सी family हुई? देखो नंबर ऑफ मैरिड कपल्स हैं, ये देखो एक मैरिड कपल, दो मैरिड कपल, तीन मैरिड कपल, तो नंबर ऑफ मैरिड कपल्स हैं अपने बच्चों के साथ। तो ये देखो ये इनके, इसके, इन दोनों के ये बच्चे हैं, ये बच्चे हैं। नंबर ऑफ मैरिड कपल अपने बच्चों के साथ हैं एक ही घर में, तो ये एक ही घर है, एक ही किचन से खाना खा रहे हैं, एक ही किचन से खाना खा रहे हैं, एक ही पर्स से खर्चा कर रहे हैं, एक ही पर्स से खर्चा कर रहे हैं। इनमें जो सारे मेल हैं वो ब्लड रिलेटेड हैं। ये देखो पापा और उनके दो बेटे, ये मेल्स ब्लड रिलेटिव्स हैं, ठीक है। उसके बाद एक ही प्रॉपर्टी शेयर कर रहे हैं, और ये जो पप्पा है ना, ये जो है ये घर के सीनियर मेल मेंबर हैं और घर के ज्यादातर डिसीजन ये लेते हैं। दैट इज आपकी jointfamily. समझ गए? तो jointfamily का मतलब समझ गए कि भैया एक से ज्यादा मैरिड कपल अपने बच्चे के साथ एक ही घर में रहें और एक ही किचन से खाना खाएं, एक ही family पर्स शेयर करें, एक ही प्रॉपर्टी हो, मेल्स जो है वो ब्लड रिलेटिव्स हो, और जो घर का बड़ा मेल सदस्य है वो घर के ज्यादातर डिसीजन ले। दैट इज jointfamily. खत्म बात। समझ गए? jointfamily समझ में आ गई? तो ये हो गई हमारी jointfamily कि एक से ज्यादा मैरिड कपल अपने बच्चे के साथ रह रहे, खत्म, ठीक है। अब उसके बाद आती है, अब इसी में अगर मैं बात कर लेता, ये जो घर था इसमें ये कॉमन किचन था, कॉमन पर्स था, और फिर ये अंकल थे, ये आंटी थी, इनके दो बच्चे थे, ये लड़का एक, ये लड़का नंबर दो, इसकी वाइफ आ गई, इसकी वाइफ आ गई, ठीक है। ये लोग एक ही कॉमन किचन से खाना खा रहे थे, और अब अगर मैं कहूँ कि ये जो पहला लड़का था अपनी वाइफ के साथ, इसको एक बेटा हो गया और ये जो दूसरा लड़का था अपनी वाइफ के साथ, इसको एक बेटी हो गई। अब क्या है, अब ये किस तरह की family है? तो कितनी जनरेशन है यहाँ पे, ये देखो, ये एक जनरेशन मतलब ये दादा दादी बन गए हैं, ये दूसरी जनरेशन जो पापा मम्मी बन गए हैं, ये तीसरी जनरेशन जो बच्चे आ गए, तो ये threegenerationfamily हो गई। तो यहाँ तक jointfamily थी और जैसे ही इनके बच्चे हुए ये threegenerationfamily हो गई, यानी कि jointfamily का ही तो एक्सटेंशन है threegenerationfamily. समझ गए? तो वही लिखा है कि threegenerationfamily is an extension of jointfamily. उसके अलावा एक और चीज लिखी है कि यंग कपल, ये जो है ना हमारे ये यंग कपल, ये अपने पेरेंट्स के साथ रह रहे हैं। ये देखो इन कपल के पेरेंट्स ये हैं, तो अपने पेरेंट्स के साथ रह रहे हैं, साथ में अपने बच्चों के साथ रह रहे हैं, तो ये इनके बच्चे हैं। ठीक है, तो यंग कपल जो अपने पेरेंट्स के साथ रह रहे हैं, अपने बच्चों के साथ रह रहे हैं, यानी कि तीन जनरेशन साथ में रह रही हैं एक ही हाउस होल्ड में, उसको कहते हैं threegenerationfamily. समझ गए? तो ये बहुत अच्छे से याद रखना क्योंकि इसमें बहुत कंफ्यूजन होता है कि भैया nuclearfamily क्या है, jointfamily क्या है, threegenerationfamily क्या है, तो इसको अच्छे से याद रखना। एक बार फिर से, ये थे अंकल जी, ये थी आंटी जी। ठीक है, दोनों की शादी हुई, शादी होने के बाद दोनों के दो बच्चे हुए, दो लड़के पैदा करा देते हैं, ये एक लड़का, ये दूसरा लड़का। ठीक है, फिर इसके लिए हमने एक बहू ले आए और इसके लिए भी एक बहू ले आए। ठीक है, अब ये दोनों की शादी हो चुकी है, तो ये भी आ गए, ये भी आ गए। तो ये कौन सी थी? पहले nuclearfamily थी। ठीक है, फिर से बताता हूँ, हस्बैंड वाइफ दोनों की शादी हो गई और दोनों के दो बच्चे हो गए। ठीक है, अभी ये कौन सी family है? अभी ये nuclearfamily है, husband wife with their dependent children, nuclearfamily है। अब जो दोनों लड़के हैं उनकी शादी करा दी, तो अब ये कौन सी family हो गई? नंबर ऑफ मैरिड कपल, देखो एक, दो और तीन, number of married couple living under the same roof. ये देखो एक ही घर के अंदर रह रहे हैं, एक ही किचन से खाना खा रहे हैं, एक ही पर्स से पैसा खर्च कर रहे हैं। तो ये कैसी family हो गई? jointfamily, कि भैया एक से ज्यादा मैरिड कपल एक ही घर में रह रहे हैं, एक ही पर्स से खाना खा रहे हैं, एक ही किचन से खाना खा रहे हैं, एक ही पर्स से खर्चा कर रहे हैं, jointfamily हो गई है। अब ये जो दोनों लड़के और उनकी बहुएं हैं, उनके भी बच्चे हो गए, एक एक बच्चा करा दिया इनका। अब ये कौन सी family हो गई? तो threegenerationfamily हो गई, एक जनरेशन, दूसरी जनरेशन और तीसरी जनरेशन। और अगर डेफिनेशन के हिसाब से चले तो यंग मैरिड कपल जो कि अपने पेरेंट्स के साथ रह रहे हैं अपने बच्चों के साथ भी एक ही हाउस होल्ड में, तो थ्री जनरेशन family. समझ में आ गया? तो ये हो गई आपकी थ्री जनरेशन family. समझ गए? nuclearfamily, jointfamily और थ्री जनरेशन family. अब इसमें ना थोड़े से और सवाल बनते हैं, फिर से देखते हैं। अंकल जी, आंटी जी, शादी हो गई, ठीक है, दो बच्चे हैं, एक लड़का उसकी बहू और लड़का उसकी बहू, तो इन दोनों की भी शादी कर दो, इन दोनों की भी शादी कर दो, ठीक है। तो अभी तक तो ये jointfamily है, ठीक है। उसके बाद एक बच्चा कर दो इसका, ठीक है, इसका एक बच्चा कर दिया, इसका भी एक बच्चा कर दिया, ये हो गई थ्री जनरेशन family. अब याद रखना, अब मान लो ये जो बहू है ना, ये बोली हमको नहीं रहना साथ में, तो इसने ना अपना अलग किचन बना लिया, ठीक। ये पूरा का पूरा एक घर था, ठीक है, सब लोग कॉमन किचन ये जो था इसी से खाना खा रहे थे, लेकिन ये जो छोटी बहू है ना, छोटी बहू ने बोला हमको नहीं रहना साथ में, हम तो अपना अलग रहेंगे। ये मैडम ने ना अपना अलग किचन बना लिया। अब इसको कौन सी family कहोगे? तो देखो ये हो गई एक nuclearfamily. क्यों? हस्बैंड वाइफ अपने डिपेंडेंट बच्चे के साथ रह रहे हैं, ठीक है, इनका किचन अलग है, तो ये एक nuclearfamily हो गई। और यहाँ पे ये जो बची ये पूरी की पूरी आपकी थ्री जनरेशन family हो गई, है ना, कि हस्बैंड वाइफ अपने बच्चे के साथ अपने माता पिता के साथ रह रहे हैं, कॉमन किचन से खाना खा रहे हैं, कॉमन पर्स से खर्चा। अब बड़ी बहू ने बोला हम भी नहीं रहेंगे, हमको भी नहीं रहना साथ में, हम भी अपना अलग किचन बनाएँगे। तो बड़ी बहू ने भी अपना अलग किचन बना लिया, अपना अलग पर्स, इन्होंने भी अपना अलग किचन, अपना अलग पर्स। तो ये जो कॉमन किचन और कॉमन पर्स था ना, ये तो अब रहा ही नहीं। बड़ी बहू ने भी अपना किचन बना लिया, अपना पर्स बना लिया, बोले हम भी नहीं रहेंगे, हमारा भी खाना अलग बनेगा। तो भैया ये एक और nuclearfamily हो गई। और यहाँ अंकल आंटी अकेले रह गए अपने किचन और पर्स के साथ, तो ये एक और nuclearfamily हो गई। तो देखो एक थ्री जनरेशन family जो पूरी की पूरी थी, उसमें पहले बनी थी एक nuclearfamily और दो एक थ्री जनरेशन थी, और दूसरी ने भी अगर अलग हो गई तो ये एक nuclearfamily, ये एक nuclearfamily, ये दूसरी nuclearfamily और ये तीसरी nuclearfamily, तो तीन nuclearfamily बन गई, बंटवारा हुआ। तो समझ में आ गया? तो ऐसे सवाल भी बनते हैं कि अगर छोटी बहू अलग हो गई या बड़ी बहू अलग हो गई तो एक nuclearfamily, एक थ्री जनरेशन jointfamily हो जाएगी, दोनों बहुएं अलग हो गई तो तीन nuclearfamily बन जाएँगी। तो इस तरह का भी आपको सवाल आ सकता है, याद रखना। वाइवा में कई बार पूछ लिया जाता है ऐसा। बन जाएगा ना? I hope कि ये बन जाएगा। Nuclear family, joint family, three generation family, confusion बिल्कुल नहीं होगा। थ्री जनरेशन family क्या है? थ्री जनरेशन family कुछ नहीं है, ये सिर्फ एक्सटेंशन है jointfamily का। समझ गए? तो याद रखना इस चीज को, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इसको थोड़ा समय दिया कि भैया typesoffamily पता होना चाहिए।
अब अगर हम typesoffamily की बात कर रहे हैं तो कुछ स्पेसिफिक नाम आपके सामने आएंगे, उनके मतलब पता होने चाहिए। कॉम्प्लेक्स family, कॉम्प्लेक्स family तो सिंपल कि भैया एक family जिसमें दो से ज्यादा एडल्ट हैं उसको कॉम्प्लेक्स family कहते हैं, खत्म बात। अब ये अंकल हैं, ये आंटी हैं, इनके दो बच्चे हैं, ये दोनों ही 18 साल के ऊपर के हो गए हैं, तो भैया ये कॉम्प्लेक्स family हो जाएगी। ये दोनों भी एडल्ट हैं, ये भी एडल्ट है, ये भी एडल्ट है, कॉम्प्लेक्स family हो जाएगी। अगर ये 18 से नीचे होते दोनों बच्चे तब ये कॉम्प्लेक्स family नहीं होती। अगर एक बच्चा भी 18 से ऊपर का हो जाएगा तो ये दोनों तो 18 के ऊपर के ही थे, एक बच्चा भी 18 के ऊपर का हो जाएगा तो ये कॉम्प्लेक्स family हो जाएगी। समझ गए? कम्युनल family, कम्युनल family क्या होती है? कम्युनल family में सारे family मेंबर्स जो होते हैं ना, वो अपना अपना काम बांट लेते हैं और सब मिलजुल के घर के अंदर के, घर के बाहर के सारे काम मिलजुल के करते हैं, उसको कहते हैं कम्युनल family. कि भैया हस्बैंड ने बोल दिया चलो आज झाड़ू पोछा मैं करूंगा, वाइफ ने बोल दिया कि चलो भैया आ, घर पे कपड़ा वपड़ा मैं मारूंगी, बच्चों ने बोल दिया पानी गमलों को पानी हम लोग देंगे, गाड़ी हम साफ करेंगे, सब लोग मिलजुल के काम बांट के कर रहे हैं, उसको कहते हैं कम्युनल family. तो कम्युनल family क्या होती है? जिसमें काम का बंटवारा कर दिया जाता है, that is division of labour हो जाती है, उसको कम्युनल family कहते हैं। खत्म बात कि भाई अलग अलग family मेंबर्स ने अपने अपने काम बांट लिए, तो काम बांट लिए कम्युनल family, याद रहेगा, सिंपल। उसके बाद आती है कॉन्जुगल family. कॉन्जुगल family में ना ऐसा कुछ नहीं होता कि भैया आ, कोई स्ट्रिक्ट ड्यूटीज है कि तुमको ही पानी भरना है, तुमको झाड़ू पोछा करना है, कोई स्ट्रिक्ट ड्यूटीज या ऑब्लिगेशन नहीं होते हैं। बस इमोशनल बॉन्ड के तहत family रहती है, प्यार मोहब्बत से, उसको कहते हैं कॉन्जुगल family. कुछ ये नहीं कि तुम ही झाड़ू लगाओगे, तुम ही पोछा लगाओगे, तुम ही बर्तन करोगे, तुम ही पानी दोगे, कुछ नहीं, जिसको जो करना है करो, बस इमोशनली हम लोग एक दूसरे से अटैच्ड हैं, that is conjugal family, simple. इसको याद कैसे करेंगे? तो भैया आ, हम केमिस्ट्री में भी पढ़ते थे और अलग-अलग जगह पढ़ते हैं कि भैया कॉन्जुगेट का मतलब क्या होता है? कॉन्जुगेट का मतलब होता है दो चीज जुड़ी हुई होती है। किससे जुड़ी हुई होती है? एक बॉन्ड से। तो कॉन्जुगेट क्या होता है? कॉन्जुगेट जब जुड़ी हुई चीजें हो बॉन्ड, किसी बॉन्ड से, तो कॉन्जुगल से कॉन्जुगेट याद आएगा, उससे बॉन्ड याद आएगा, तो इमोशनल बॉन्ड से जुड़ी हुई family जो होती है उसको कॉन्जुगल family कहते हैं। याद रहेगा, कॉन्जुगल यानी कि कॉन्जुगेटेड, कॉन्जुगेट यानी कि जुड़ेंगे किससे? बॉन्ड से जुड़ेंगे, तो बॉन्ड काय का बॉन्ड? इमोशनल बॉन्ड, तो इमोशनल बॉन्ड से जुड़ी हुई family को कॉन्जुगल family कहते हैं। याद रहेगा।
मैट्रिफोकल family क्या होती है? मैट्रिकल, मैट्रिफोकल family होती है माँ अपने बच्चों के साथ, बस माँ अपने बच्चों के साथ रहती है, उसको कहते हैं मैट्रीफोकल family. सिंपल। मैट्रीफोकल family क्या है? माँ अपने बच्चों के साथ रहती है, खत्म बात। तो इसको याद कैसे करेंगे? मात्र, M A T A R, M A T A R, M A T A R, मात्र। मात्र का मतलब क्या होता है? मात्र का मतलब होता है माँ। तो माँ और फोकल मतलब स्पेसिफिक, तो माँ स्पेसिफिकली अपने बच्चों के साथ रह रही है इस मैट्रीफोकल, खत्म। ऐसे याद कर सकते हो, मैट्रीफोकल तो मैट्र मात्र, मात्र मतलब माँ अपने बच्चों के साथ, खत्म। कंसेंजुनल मैरिज, कंसेंजुनल family क्या होती है? कंसेंजुनल family का मतलब होता है माँ अपने बच्चों के साथ अपने मायके में रह रही है, खत्म बात। मदर अपने चिल्ड्रन के साथ उन लोगों के साथ रहती है जो ज्यादातर माँ की तरफ के होते हैं, मतलब कि माँ अपने बच्चों के साथ अपने मायके में रह रही है। ये देखो, माँ अपनी बच्ची के साथ अपनी मम्मी के घर में रह रही है, दैट इज कंसेंजुनल। इसको कैसे याद रखेंगे? तो कंसेंजुनल में ही देखो, ये आपको गायनी वर्ड दिख रहा होगा, जी यू आई एन ई। तो इसको अगर देखो तो एक तरह से गायनी टाइप का लग रहा है। तो गायनी, गायनी का मतलब क्या होता है? मॉम। गायनी ऑब्स गायनी किसमें यूज करते हैं? मॉम में यूज करते हैं। तो mom in mom house, mom in mom house, माँ अपने बच्चों के साथ मायके में रहने वाले को कंसेंजुनल family कहते हैं। वो बोलते हैं ना कि बच्चों के साथ मायके में जाके रहने लगी, तो दैट इज वो कंसेंजुनल family हो गई कि माँ अपने बच्चों के साथ अपनी मम्मी के घर में रहने लगी। कंसेंजुनल family कैसे याद करेंगे? कंसेंजुनल का जो जी यू आई एन ई है, इससे आपको गायनी टाइप का दिख जाएगा, गायनी ऑब्स गायनी वाला, तो उसमें मॉम याद आ जाएगा, मॉम इन मॉम्स हाउस, खत्म, याद रहेगा कंसेंजुनल family. उसके बाद आता है डिसफंक्शनल family. इसमें तो यार शब्द में ही अर्थ छुपा है, डिसफंक्शन यानी कि family का पूरा फंक्शन बिगड़ चुका है, आपस में खूब लड़ाई झगड़े होते हैं, आपस में एक दूसरे से मिसबिहेव करते हैं, लाते जूते गाली गलौज सब होती है मेंबर्स के बीच में, तो दैट इज डिसफंक्शनल family. लड़ाई झगड़ा गाली गलौज लाते जूते सब चलता है, दैट इज डिसफंक्शनल family. तो याद रहेगा complex family, communal family, conjugal family, matrifocal family, consanguineal family और डिसफंक्शनल family. याद रहेगा, इनको याद रखना क्योंकि इस पे अलग-अलग एमसीक्यूज आपको आ सकते हैं, तो इनको याद रखिएगा, ठीक। तो ये तो हो गया आपका typesoffamily कितने तरह की होती है, हमने देख लिया, nuclearfamily, jointfamily, उसी का extension threegenerationfamily, complex, communal, conjugal, matrifocal, consanguineal और डिसफंक्शनल family. अब ये तो हमने टाइप्स पढ़ लिए, अब आता है बहुत इंपॉर्टेंट चीज, that is function of the family क्या है।
family का मुख्य उद्देश्य क्या होता है, काम क्या होता है family का, कि भाई family के साथ रहो, family के साथ रहो, सबको साथ में मिलके रहना चाहिए, ऐसा बोलते हैं ना, क्यों? तो functions ऑफ द family क्या है? सबसे पहला फंक्शन तो है रेसिडेंस, आपको घर प्रोवाइड करता है। अब दो तरह का रेसिडेंस हो सकता है, पेट्रीलोकल और मैट्रीलोकल। पेट्रीलोकल का मतलब जो ज्यादातर जगहों पे होता है कि शादी के बाद पत्नी पति के घर जाती है, दैट इज पेट्रीलोकल। मैट्रीलोकल का मतलब क्या होता है कि भैया घर जमाई, जिसको कहते हैं ना कि भैया आ, घर जमाई बन के जो रहता है, तो होता क्या है कि हस्बैंड जो होता है वो वाइफ के घर जाके रहने लगता है, घर जमाई जो नॉर्मल टर्म यूज होती है। तो हस्बैंड वाइफ के घर जाके उन लोगों के साथ रहने लगे, उसको कहते हैं मैट्रीलोकल रेसिडेंस। पेट्रीलोकल और मैट्रीलोकल, लोकल मतलब तो भाई रेसिडेंस, पेट्री और मैट्री है, पेट्री मतलब पिता और मैट्री मतलब माता, तो मम्मी के घर जाके पप्पा रहने लगे इज मैट्रीलोकल। पेट्रीलोकल पप्पा के घर मम्मी रहती है, इट्स पेट्रीलोकल। याद रहेगा, ऐसे याद कर सकते हो। तो एक तो हो गया भैया family आपको घर प्रोवाइड कराती है, घर पे छत देती है, ठीक। और क्या काम है family का? डिवीजन ऑफ लेबर। ये हमने कम्युनल family में देखा ही है कि इनफैक्ट तुम जब तुम jointfamily या इनफैक्ट nuclearfamily में भी देखोगे ना, सब लोग family मेंबर्स मिल बांट के रहते हैं, मिल बांट के काम करते हैं, घर के सारे काम मिल बांट के करते हैं, तो आसानी से हो जाते हैं। That is division of labour, कि किसी एक पे घर का भार नहीं आता है, सब लोग मिलके घर के सारे काम कर लेते हैं। That is division of labour. तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट है ब्रिंगिंग अप ऑफ चिल्ड्रन। बच्चों का लालन पालन अच्छे से हो उसके लिए family में। मुझे याद है मम्मा बचपन में हॉस्पिटल चले जाती थी, पापा काम पे चले जाते थे, हमको, मुझे, भैया को किसने, बड़ी मम्मी, बुआ, दादी, यही लोग देखभाल करते थे दिन भर हमारी। तो हमारा ब्रिंगिंग अप बहुत अच्छे से हुआ क्योंकि हम jointfamily में थे, family वालों के साथ थे। तो फ-, अगर family जो होती है वो बच्चों को बड़ा करने में, लालन पालन करने में, बच्चों का ख्याल रखने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। उसके बाद होता है सोशलाइजेशन। सोशलाइजेशन में बहुत सारी चीजें आप देखोगे कि भाई जो हमारी संस्कृति है, उसके बाद जो परंपराएं हम फॉलो करते हैं, जो हम, अ, प्रथा या रीति रिवाज फॉलो करते हैं, जो हमारा ड्रेसिंग सेंस होता है, जो हमारी खाने की आदतें हैं, ये सब हमें कहाँ से मिली हैं? हमारी family से मिली हैं। अलग-अलग फैमिलीज में अलग-अलग तरह के पैटर्न होते हैं, तो वो कहाँ से मिला? वो उनको उनकी family से मिला है। कल्चर, ट्रेडिशन, कस्टम्स, अलग-अलग फैमिलीज में हमको अपने पूर्वजों से, अपने माता-पिता से, हमने अपने दादा-दादी, माता-पिता, इन लोगों से सीखा। That is culture, tradition, customs, ये सब कुछ हमें अपनी family से मिलते हैं।
तो ये एक और फंक्शन हो गया। उसके अलावा एक और चीज होती है, दैट इज इकोनॉमिक फंक्शन, जो खूब चलता है ना, मुझे जायदाद में हिस्सा चाहिए, that is inheritance of property. तो दैट इज एक इकोनॉमिक फंक्शन, आप चाहो ना चाहो आपके जायदाद में आपका नाम आ ही जाता है, तो that is inheritance of property. मुझे लगता है ये सब नहीं होना चाहिए, पप्पा लोग की कमाई है, पप्पा लोग के पास छोड़ दो, अपन लोग अपना कमा लेंगे। पर फैक्ट है कि इनहेरिटेंस ऑफ प्रॉपर्टी कानूनन होती है, ठीक। उसके अलावा होता है सोशल केयर। अब सोशल केयर का मतलब क्या होता है? देखो, जब तुम बच्चे होते हो ना तो तुमको सोसाइटी में, मोहल्ले में कोई नहीं जानता। जब हम मोहल्ले में घूमते रहते थे तो हमको, अरे वो देखो अर्पित सर, अर्पित सर क्या, मेरा अर्पित नाम कोई नहीं जानता था बचपन में मोहल्ले में। तो बचपन में जानते कैसे थे? अरे वो देखो जग्गा का लड़का जा रहा है, अरे वो देखो डॉक्टरनी साहिबा का लड़का जा रहा है, वो देखो डॉक्टर साहब का लड़का जा रहा है, वो देखो मैडम वर्मा का लड़का जा रहा है, अरे देखो वर्मा सर का लड़का जा रहा है। तो ना family नेम हमको मिलता है बचपन में, सोसाइटी में एक जगह मिलती है family के नाम की वजह से। कोई हमको नाम से नहीं जानता था कि वो देखो अर्पित जा रहा है या अंकित जा रहा है, हमको जानते थे वर्मा मैडम का लड़का जा रहा है या वर्मा सर का लड़का जा रहा है, ऐसे जानते थे हमको। हमको हमारे, हमारी पहचान बहुत बाद में बनी, पहले हमको सोसाइटी में परिवार के नाम की वजह से जगह मिली। तो दैट इज सोशल केयर, एक सोसाइटी में जगह मिली परिवार की वजह से। उसके बाद होता है care of the dependents. Care of the dependents, या देखो घर में जब भी कोई बीमार पड़ जाता था ना तो पूरा परिवार मिलकर उसका ख्याल रखता था, और मैं तो घर में सबसे छोटा था तो भैया पूरा घर सर पे उठ जाता था कि भैया काकू का ख्याल तो रखना है। तो केयर ऑफ द डिपेंडेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। छोटे बच्चे हैं और अगर बूढ़े हैं या प्रेग्नेंट लेडी है तो इन सब का ख्याल परिवार वाले सब मिल के रखते हैं। और इनफैक्ट एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज आती है care, केयर ऑफ द डिपेंडेंट के तहत कि ना अगर कोई बंदा या बंदी बीमार है तो ना ड्रग कंप्लायंस भी बढ़ जाता है अगर वो family के साथ रहता है। क्यों? क्योंकि ये family मेंबर्स नजर रखते हैं कि भैया समय समय पे दवाइयां खा रहे हो कि नहीं। तो अगर आपने नहीं खाई है तो दो रैपटे पड़ेंगे और बोलेंगे दवाई खा चुपचाप। तो केयर ऑफ द डिपेंडेंट में ड्रग कंप्लायंस बहुत इंपॉर्टेंट टर्म याद रखना। और इस पे एक एमसीक्यू भी आया है कि ड्रग कंप्लायंस जैसे कि डॉट्स वगैरह जो थेरेपी है टीबी की, उसमें कई बार दवाइयां लेना भूल जाते हैं, लेकिन अगर आप family मेंबर्स के साथ रहते हो, वो ख्याल रखते हैं, तो आप भूल जाओ तो वो आके आपको याद दिलाते हैं कि भैया दवाई समय पे ले लो। That is care of the dependent. समझ गए? तो एक और ये फंक्शन है family का। उसके अलावा एक बहुत अच्छा, अ, फंक्शन है, that is personality formation and stabilization.
पर्सनैलिटी फॉर्मेशन में देखो हम जो भी है ना अपनी family की वजह से, कुछ लोग एकदम ममाज बॉय बन जाते हैं क्योंकि उनको बड़ा पैम्पर करके रखा गया था बचपन में, या मम्मा मम्मा करते रहते हैं। कुछ एकदम हार्डकोर बन जाते हैं क्योंकि उनकी इतनी सुटाई हुई है ना बचपन में कि एकदम हार्डकोर हो गए हैं भाई, अब तो लाइफ में कुछ भी झेल लेंगे। तो पर्सनैलिटी बनाने में, और ना एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है स्टेबलाइजेशन। दैट इज ना family जो होती है ना एक शॉक एब्जॉर्वर की तरह काम करती है। नहीं ये सच है, पता शॉक शॉक एब्जॉर्वर की तरह family काम करती है। आपको लड़का छोड़ के चला जाए, आपको लड़की छोड़ के चली जाए, आपका दिल टूट जाए या कुछ हो जाए ना, सबसे पहले आप मम्मी को फोन करते हो। और मम्मी सामने से, आपने मम्मी को वैसे कभी फोन नहीं करोगे, लेकिन जैसी लड़की छोड़ के जाएगी ना वैसे ही मम्मी को फोन करोगे। और मम्मी का सबसे पहला सवाल यही हो, क्या हो गया, सब कुछ ठीक है? अपन बोलेगा नहीं सब कुछ ठीक है, ऐसे हम फोन नहीं कर सकते क्या आपको? मम्मी बोलेगी नहीं बेटा, पक्के से कोई लात मार के गई है तुमको, कोई छोड़ के गई है, उसीलिए तुमने फोन किया, वरना तो घंटा हमको याद करते हो। शॉक अब्जॉर्ब। उसके बाद तो मम्मी से आराम से बातें करो, सब कुछ अच्छा लगने लगता है। कौन बंदी कौन बंदा कुछ नहीं याद रहता, मम्मा है बस, कुछ नहीं चाहिए जिंदगी में। तो शॉक एब्जॉर्बर के जैसे भी काम करती है family. तो कभी भी कोई भी परेशानी हो, कभी भी कोई मेंटल परेशानी या प्रोफेशनल परेशानी कुछ भी हो ना, सबसे अच्छा है कि भैया family के पास जाओ। family आपकी शॉक एब्जॉर्बर है, सारी की सारी टेंशन खत्म कर देंगी और कुछ ना कुछ हल निकाल ही लेंगी। तो कोई हो ना हो, family हमेशा होती है आपके लिए शॉक एब्जॉर्बर के जैसी। ठीक, तो ये कुछ फंक्शंस थे family के। तो याद रखना कि भैया घर प्रोवाइड करती है, काम में मदद करते हैं, घर में बच्चों के लालन पालन में मदद करते हैं, कस्टम्स ट्रेडिशन कल्चर सिखाते हैं, इन प्रॉपर्टी का इनहेरिटेंस देते हैं, आपको सोसाइटी में अपना नाम देते हैं, बड़े बूढ़ों बच्चों और प्रेग्नेंट लेडीज का ख्याल रखते हैं, और कुछ भी जरूरत हो परिवार हमेशा खड़ा है आपके लिए। तो that is function of the family. उसके बाद सबसे आखिरी में आता है role of family in health and disease. इस पे भी अलग से शॉर्ट नोट आ जाता है, याद रखना। तो role of family in health and diseases में पहली चीज तो आपको यही पता होनी चाहिए कैसे family ही आपको बीमार कर सकती है। तो फैमिलियल ससेप्टिबिलिटी ऑफ डिजीज, कई बीमारियां ऐसी होती हैं जो family में रन करती हैं कि भैया माता पिता को हैं थी तो हमको भी होंगी, या दादा दादी को थी तो उनसे माता पिता में आएंगी, या नाना नानी को थी तो उनमें माता पिता को आएंगी, फिर हम में आएंगी। जैसे कि हीमोफीलिया, कलर ब्लाइंडनेस, डायबिटीज बहुत इंपॉर्टेंट है, शिजोफ्रेनिया, ये सारी बीमारियां फैमिलियल इनहेरिटेंस के तहत हैं कि भैया परिवार में ही चलती रहती हैं, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जाती है। इनके अलावा एक और टर्म होती है कंसेंजुनस मैरिजेस। कंसेंजुनस मैरिजेस क्या होती हैं? कई कम्युनिटीज होती हैं जिनमें ना कजन्स की ही शादी करा दी जाती है। तो जब ऐसा किया जाता है ना तो उनमें बच्चों में कई बार कंजेनाइटल मालफॉर्मेशन देखने को मिला है। तो ये भी एक तरह का है कि भैया family में ही अगर शादी करा दी तो कुछ ना कुछ पंगे होते हैं और कंजेनाइटल मालफॉर्मेशन कई बार बच्चों में देखने मिलता है। तो ये भी एक एग्जाम्पल है फैमिलियल ससेप्टिबिलिटी ऑफ डिजीज का। ठीक, तो ये तो हो गई वो बीमारियां जो family में ही, family के जीन में ही चलती हैं। उसके अलावा दो मुख्य नाम याद रखना, brokenfamily और problemfamily. इस तरह की family भी आपको बीमार कर सकती है, आपको हेल्थ को इफेक्ट कर सकती है। कैसे? brokenfamily का मतलब क्या होता है? ब्रोकन का मतलब क्या है? कुछ टूट गया। टूट गया मतलब परिवार टूट गया। अब ये जो परिवार है ये कैसे टूट सकता है? या तो माता पिता अलग अलग हो जाएं यानी कि डिवोर्स हो जाए, या तो माता पिता में से किसी एक की मृत्यु हो जाए, तो क्या होगा? family टूट जाएगी। तो इसीलिए उसको कहते हैं brokenfamily. या तो सेपरेट हो गए यानी कि डिवोर्स हो गया, या तो किसी एक की मृत्यु हो गई, तो family टूट जाएगी। अब इस तरह की जो family होती है ना, क्योंकि एक ही पेरेंट रहेगा, एक या तो माता पिता अलग हो गए हैं या तो माता या पिता की किसी की डेथ हो गई है, तो उतने अच्छे से उनका ब्रिंगिंग अप नहीं हो पाता है, तो थोड़ी सी इमेच्योर पर्सनैलिटी रह जाती है बच्चों की, क्योंकि माता पिता का भरपूर प्यार नहीं मिल पाता, तो थोड़े साइकोटिक बिहेवियर के भी हो जाते हैं बच्चे। इनफैक्ट पूरा अच्छे से लालन पालन नहीं होगा तो ग्रोथ रिटार्डेशन भी देखने को मिलता है बच्चों में। और आगे जाके यही बच्चे क्राइम, ड्रग एडिक्शन, इन सब चीजों में भी जाते हुए देखे गए हैं। तो इस तरह से brokenfamily आपके हेल्थ को इफेक्ट करती है। तो एक तो हो गई brokenfamily, दूसरी होती है problemfamily. problemfamily में ना दो चीज याद रखना। पहला तो family जो कि कम्युनिटी के मुकाबले समाज में काफी पीछे रह जाती है, वो family को problemfamily कहते हैं। और दूसरा, ऐसी family जो अपने, जिसमें माता-पिता अपने बच्चों की फिजिकल और इमोशनल नीड्स को पूरा नहीं कर पाते हैं, उसको problemfamily कहते हैं। समझ गए? तो ऐसी family जो समाज में पीछे रह गई हो, या ऐसी family जिसमें पेरेंट्स अपने बच्चों की फिजिकल और इमोशनल नीड्स को पूरा नहीं कर पा रहे हैं, उसको कहते हैं problemfamily. अब इसके बहुत सारे कॉजेज होते हैं। एक तो आपको पता ही है यार कि पॉवर्टी, गरीबी। गरीबी जो होती है ना, इसीलिए ज्यादातर लो सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस में देखने को मिलता है कि भैया परिवार अगर गरीब है तो भैया फिजिकल नीड्स को ही पूरी नहीं कर पाएगा। अब अगर काम में ही लगे रहेंगे माता पिता तो कई बार इमोशनल नीड्स भी पूरी नहीं कर पाएंगे बच्चों की। तो पॉवर्टी या लो सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस में देखा जाता है। मगर मैंने क्या कहा कि मोर कॉमन इन, ज्यादातर देखा जाता है, हमेशा नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि बैकवर्डनेस की वजह से भी आपको देखने को मिलता है कि family पीछे रह गई। बैकवर्ड मतलब सोच, सोच पुरानी रह गई उस family. ऐसा नहीं कि पैसा नहीं है, गांव साइड जाओगे तो आपको कई जगह ऐसे घर दिखेंगे कि जहां पे पैसा ऐसा तो बहुत है, पर सोच बहुत पुरानी है कि भैया हम अपनी घर की बेटियों को क्यों पढ़ाएं जब उनको चूल्हा चौका करना है। हम अपने घर में वो क्या कहते हैं वेस्टर्न कल्चर क्यों लेके आए, हमारे को टीवी नहीं चाहिए, हमारा रेडियो से काम चल रहा, इंटरनेट की जरूरत नहीं, टेलीफोन हमारा ठीक है, हमको मोबाइल फोन नहीं चाहिए, हमारा बही खाते में काम चल रहा है, हम डिजिटल चीजें क्यों करें। तो ऐसी family भी होती है जो पुरानी सोच की वजह से समाज में पीछे रह जाती हैं। यहाँ ध्यान देना, ये लोग गरीब नहीं हैं, लेकिन सिर्फ सोच पुरानी है, इसीलिए। तो ये हो गई एक और कॉज। मैंने कहा ना, हमेशा गरीब परिवार नहीं, कई बार आप देखोगे कि गरीब परिवार फिजिकल नीड तो पूरी नहीं कर पा रहे, लेकिन इमोशनल नीड पूरी कर पा रहे हैं। बच्चे इनफैक्ट खुश रहते हैं गरीब परिवारों में, ऐसा भी होता है। तो बैकवर्डनेस एक और कॉज है problemfamily का। इनफैक्ट एक और चीज है, सोशल इंस्टेबिलिटी। अब क्या है ना, पति भी अच्छा कमाता है, पत्नी भी अच्छा कमाती है, क्यों? क्योंकि दोनों दिन भर पैसे ही कमाते रहते हैं। अब जो बच्चे हैं वो बेचारे अकेले रह गए, क्यों? क्योंकि उन पे ध्यान ही नहीं दिया जा रहा। तो इनकी फिजिकल नीड तो पूरी कर दी माता पिता ने, लेकिन इमोशनल नीड पूरी नहीं कर पा रहे हैं। ना पप्पा के पास काम है, म-, आ, समय है बच्चों के साथ खेलने का, ना मम्मा के पास टाइम है बच्चों को प्यार करने का। बच्चे बेचारे अकेले हो गए। तो फिजिकल नीड तो जरूरत से ज्यादा पूरी कर दी, लेकिन इमोशनल नीड पूरी नहीं कर पाए, तो वो भी problemfamily में आएँगे, समझे? तो यहाँ पे दो पॉइंट याद रखना, एक जो समाज में पीछे रह जाते हैं ये क्यों रहेंगे, पुरानी, या तो सोच पुरानी है या तो गरीब है। जो फिजिकल और इमोशनल नीड दोनों पूरी नहीं कर पाते हैं, जैसे कि गरीब परिवार वो फिजिकल नीड पूरी नहीं कर पाता, इमोशनल नीड पूरी नहीं कर पाते हैं जैसे समृद्ध परिवार, लेकिन पैसे कमाने में इतने बिजी हो गए कि बच्चों पे ध्यान ही नहीं दे पाए, तो दैट इज इमोशनल नीड पूरी नहीं कर पाए। तो इसीलिए बैकवर्डनेस, पॉवर्टी, मेंटल या सोशल इंस्टेबिलिटी, ये सभी कॉजेज होते हैं problemfamily के। लेकिन हाँ, जो सच है वो यही है कि लो सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस में ज्यादा देखने मिलता है। इसके भी बच्चे वही, आ, जुर्म, क्राइम की दुनिया में चले जाएँगे, ड्रग एडिक्शन वगैरह में लग जाएँगे, तो ये भी देखा गया है। ठीक, तो ध्यान रखना ये दो वाइवा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, problemfamily और brokenfamily. ठीक, तो इतनी चीजें हैं जो आपको family में पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो भाई साहब स्टार क्वेश्चन है ये, family, family स्टार क्वेश्चन है, क्योंकि इसमें सीधा लॉन्ग क्वेश्चन आ जाता है। लॉन्ग क्वेश्चन में आता है define family, familycycle, typesoffamily, functionsoffamily and role of family in health and diseases. या फिर आपको शॉर्ट नोट आ जाता है कि भैया familycycle को पे शॉर्ट नोट दो, या फिर आपको इन्यूमरेट आ जाता है वेरी शॉर्ट नोट के नाम पे कि familycycle की स्टेप्स को इन्यूमरेट करो, या फिर आपको सीधा-सीधा क्वेश्चन आ जाता है कि typesoffamily समझाओ, या फिर role of family in health and disease के बारे में बताओ। तो सीधे-सीधे क्वेश्चन आपको आ जाते हैं। तो family स्टार क्वेश्चन है, मतलब मेडिसिन एंड सोशल साइंस वाले का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो है family. कोई टॉपिक मेडिसिन सोशल साइंस में पढ़ो नहीं पढ़ो, ये टॉपिक मत छोड़ना, family बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। अब अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो भाई वाइवा में सबसे पहली चीज तो आपसे family की डेफिनेशन पूछ ली जाती है कि भैया डिफाइन, डिफाइन करो family को, तो वाइवा में सीधा सीधा बोल दिया जाता है डिफाइन करो family को। सेकेंड चीज वाइवा में आपसे पूछी जाती है कि भैया familycycle की फेजेस बताओ कितनी है, तो भैया हमने याद किया था फीफा ई ए स्पोर्ट्स सी डी, तो फीफा ई ए स्पोर्ट्स सी डी ऐसे याद किया था, तो आपको familycycle की स्टेप्स पता होनी चाहिए। फिर वाइवा का क्वेश्चन nuclearfamily को डिफाइन करो, jointfamily को डिफाइन करो, threegenerationfamily को डिफाइन करो, तो समझाते हुए आना चाहिए। और फिर वही कि एक बहू चली गई तो क्या हुआ, दूसरी बहू चली गई तो क्या हुआ। उसके बाद इनको वाइवा के लिए कॉम्प्लेक्स, कम्युनल, कॉन्जुगल, मैट्रिफोकल, कंसेंजुनल और डिसफंक्शनल family, इनको भी समझाते आना चाहिए वाइवा के लिए। Functions, functions of the family समझाते आना चाहिए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वाइवा का। इनफैक्ट मेरे एमडी के एग्जाम में भी इसमें वाइवा हुआ था। बहुत इंपॉर्टेंट दो टर्म है, brokenfamily और problemfamily वाइवा के लिए। ये पूछा ही पूछा जाएगा कि क्या होता है problemfamily या brokenfamily, इसको समझाओ, ठीक। तो वाइवा में तो इतनी चीजें पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हैं हमारे नोट्स और स्लाइड में, वो अलग-अलग एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो एक एमसीक्यू मुझे यही मिला था कि भैया सोशल कोहेशन का बेस्ट एग्जांपल या मोस्ट पावरफुल एग्जांपल कौन सा होता है, तो family. दूसरा मेरे को मिला था कि भैया ट्रांसफर पॉइंट ऑफ सिविलाइजेशन क्या होता है, तो family. ब्रिज बिटवीन जनरेशन क्या है, तो family. उसके अलावा प्राइमरी सोशल रिलेशनशिप किसको कहते हैं, तो हस्बैंड और वाइफ को। उसके अलावा familycycle में तो कई बार हर स्टेज पे आपको क्वेश्चन पूछा गया है, तो familycycle पे तो आपको एमसीक्यू मिलेगा ही मिलेगा। तो familycycle की हर स्टेज पे एमसीक्यू आया है कि भाई फॉर्मेशन स्टेज कहाँ से कहाँ तक होती है, या एक्सटेंशन, या इनफैक्ट familycycle को शुरू से आखिरी तक करो कि भैया फर्स्ट कौन सी है, सेकंड कौन सी है, थर्ड कौन सी है, इसको अरेंज करो। इस तरह के एमसीक्यूज भी आपको आते हैं, ठीक। nuclearfamily में क्वेश्चन आया है कि डिफाइन करो nuclearfamily क्या होती है, इस पे एमसीक्यू आया है। और न्यू family क्या होती है, इस पे भी आपको एमसीक्यू आया है। तो न्यू family क्या होती है, nuclearfamily जो 10 साल से न्यूक्लियर ही है उसको कहते हैं न्यू family. समझ गए? तो ये पॉइंट याद रखना। न्यू family किसको कहते हैं कि एक nuclearfamily यानी कि हस्बैंड वाइफ अपने बच्चों के साथ हैं और 10 साल से ये एक nuclearfamily ही है, jointfamily कभी नहीं हुए, उसको कहते हैं न्यू family. इसका इस्तेमाल कहाँ होता है?
family प्लानिंग से रिलेटेड या कॉन्ट्रासेप्टिव से रिलेटेड कोई स्टडीज होती हैं उनमें न्यू फैमिलीज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। ठीक, एक एमसीक्यू मेरे को कम्युनल family पे भी मिला था, तो वही family जिसमें काम का बंटवारा अच्छे से कर दिया जाता है। एक एमसीक्यू मेरे को मिला था कि ड्रग कंप्लायंस कब ज्यादा देखने मिलता है, जब family साथ में रहती है, तो अंडर ऑब्जर्वेशन, family के ऑब्जर्वेशन के तहत ड्रग कंप्लायंस ज्यादा अच्छा हो जाता है। problemfamily पे भी एक एमसीक्यू मेरे को मिला था, ऐसी family जो कम्युनिटी में पीछे रह जाती है उसको क्या कहते हैं, तो उसको problemfamily कहते हैं। ठीक, तो इतनी चीजें हैं जो आपको family या फिर functions of family, role of family in health and diseases या familycycle में पता ही होनी चाहिए। Thank you.